हेलो फ्रेंड्स, मैं Lokesh Dhaka आपका learning Mantra यूट्यूब channel पर स्वागत करता हूं। आज हम अपने Solar system को लेक्चर को आगे बढ़ाते हुए उसका जो हमने इंट्रोडक्शन लिया था उसके जो बाकी बचे हुए Facts थे उनको समझने की कोशिश करेंगे, उन पर ध्यान देंगे। तो पहले एक जोक सुनाता हूँ। एक बार दो शराबी हुए हैं, दोनों के दोनों अच्छी दारू पी ले हैं, ब्याह में जा हैं, ब्याह में जीम का ना बाहर निकले हैं, निकले पाछे दोनों जने खड़े हुए हैं बाहर नु बोले यार, एक नु कहता पानी पीऊँगे, दूसरा नु कहा भाई चल पानी वाले मैच दूर जा खड़े हो जाए। तो एक जना के करे गिलास के ऊपर हाथ मारा है, हाथ मारा ओ देख किसे गिलास, इनका तो मुँह कोन्या। दूसरा के करे है गिलास ने ठावे मुद्दा ने और ठा के उसने देखा है उनको ओहो इनका तो तली भी कोन्या। पिछले लेक्चर में हमने जो बात समझी थी उससे कुछ क्वेश्चन जनरेट होते हैं। तो पहला क्वेश्चन है ब्रह्मांड वर्ष, गैलेक्टिक ईयर या कॉस्मिक ईयर से आप क्या समझते हैं। दूसरा क्वेश्चन है सौरमंडल की बाहरी परत क्या कहलाती है। तीसरा क्वेश्चन है सौरमंडल का एकमात्र बोना ग्रह जो asteroid belt में पाया जाता है। चौथा क्वेश्चन है बोने ग्रह किस बेल्ट में पाए जाते हैं। पांचवा क्वेश्चन है गैस जियांट के नाम से किस किस ग्रह को जाना जाता है। छठा क्वेश्चन है यदि प्रोक्सिमा सेंचुरी सूर्य से चार पॉइंट दो प्रकाश वर्ष की दूरी पर है तो उसका प्रकाश सूर्य तक पहुंचने में कितना समय लेगा। सातवां क्वेश्चन है आंतरिक ग्रह में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। आठवां क्वेश्चन है बाहरी ग्रह में सबसे छोटा ग्रह कौन सा है। नौवां क्वेश्चन है ऐसे कौन से दो ग्रह हैं जो अपने अक्ष पर घड़ी की सुई की दिशा में घूमते हैं, क्लॉकवाइज घूमते हैं मतलब। दसवां क्वेश्चन है सबसे चमकीला ग्रह और सबसे गर्म ग्रह कौन सा है। asteroid belt किन दो ग्रहों के बीच में पाई जाती है, ग्यारहवां क्वेश्चन। और बारहवां क्वेश्चन है कौन से ग्रह पर दिन रात सबसे छोटे होते हैं। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से मैंने कुछ ही लिए हैं और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो इस सेक्शन से बन सकते हैं। तो अपने आप से कुछ क्वेश्चंस भी जनरेट करके देखें और साथ ही इनके आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। तो आज हम जो शुरू करने वाले हैं, हमने लास्ट लेक्चर में ये देखा था Solar system का एक फ़ोटो। तो आज हम बेसिकली फैक्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम जो फैक्ट करेंगे वो करेंगे सूर्य के बारे में। आप देख पा रहे होंगे कि सूर्य कितने बड़े आकार का दिखाई दे रहा है। बाकी जो सभी के सभी अपने प्लैनेट्स हैं वे काफ़ी छोटे आकार के दिखाई दे रहे हैं। तो आज पहले हम समझेंगे सूर्य के बारे में आपको क्या-क्या पता होना चाहिए, किस टाइप का क्वेश्चन सूर्य के बारे में पूछ लिया जाता है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको फैक्ट अबाउट द सन क्या है, तो सबसे पहले the sun is a star, सूर्य एक तारा है।
The age of the sun is 4.6 billion year. जो सूर्य है वो 4.6 अरब साल का है उम्र में। इसके पास इतनी हाइड्रोजन बची हुई है कि लगभग 5 अरब साल, 5 बिलियन साल और ये जिंदा रह सकता है। इसके अंदर से गर्मी निकलती रह सकती है और ये जलता रहेगा। और जो सूर्य है, जैसे पूरा Solar system है, इसके अंदर जितना टोटल वजन है उसके टोटल वजन का 99.86% वजन अकेले सूर्य में है। तो Solar system का 99.86% mass is contain in the sun. The sun currently fuses about 600 million ton of hydrogen into helium every second. हर एक सेकंड में सूर्य लगभग 600 मिलियन टन हाइड्रोजन को हीलियम में कन्वर्ट कर देता है। सूर्य का सबसे नज़दीकी तारा हमने देखा था प्रोक्सिमा सेंचुरी नाम का तारा है, जो सूर्य से 4.2 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। सूर्य का सबसे नज़दीकी तारामंडल, उसका नाम है अल्फा सेंटूरी। तारामंडल मतलब तारों के ग्रुप को कहते हैं और तारा मतलब अकेला सिंगल स्टार। तो अगला है the sun surface temperature is approximately, तो सूर्य का जो सतह का तापमान है वो 5500 डिग्री सेल्सियस या 5778 डिग्री केल्विन है। एक यंत्र है जिसका नाम है पायरोमीटर। पायरोमीटर नाम के यंत्र के द्वारा इसको मापा जाता है। अगला है द सूर्य का जो टेम्परेचर है, जो उसका कोर है, उसका टेम्परेचर लगभग 1.5 करोड़ डिग्री सेल्सियस है। जो सूर्य का जो केंद्र है उसका जो टेम्परेचर है वो 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है। सूर्य पृथ्वी से 109 गुना चौड़ा है। इसकी सबसे बाहरी परत को कोरोना या किरीट के नाम से जाना जाता है। जब सूर्य के ऊपर सूर्य ग्रहण लगता है तब ही इस परत को देखा जा सकता है और इसको जिसके द्वारा देखा जाता है उस यंत्र को कहते हैं क्रोनोग्राफ। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो सूर्य है इसके जो नॉर्थ पोल साउथ पोल हैं वे चेंज हो जाते हैं। 11 साल में नॉर्थ पोल साउथ पोल बन जाता है और साउथ पोल नॉर्थ पोल बन जाता है और वापस से 11 साल में दोबारा से फिर ऐसा होता है। इसको कहते हैं सौर्यिक धब्बा, सनस्पॉट, सोलर साइकिल भी कह देते हैं। ये जो सनस्पॉट है ये 22 साल का होता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा सौर्यिक धब्बा सनस्पॉट कितने साल का होता है, तो 22 साल का। इसके ऊपर जो बेसिकली धब्बा बनता है उससे मतलब वो उस जगह पर टेम्परेचर बेसिकली सरफेस के टेम्परेचर से काफ़ी कम, जैसे सरफेस का 5500 डिग्री सेल्सियस तो उसका टेम्परेचर लगभग 4500 डिग्री सेल्सियस पाया जाता है। तो सूर्य के धब्बे पर तापमान कितना पाया जाता है, इस टाइप का क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है। सूर्य के अंदर फिलहाल 71% हाइड्रोजन है और सिक्सटी ट्वेंटी सिक्स और twenty six point five percent helium बची हुई है। बेसिकली अपनी हाफ एज में आ गया है, साढ़े चार बिलियन साल का हो चुका है, पाँच बिलियन साल और जिएगा तो इसके अंदर लगभग कितनी हाइड्रोजन बची हुई है, इस टाइप का क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे। सूर्य सूर्य सूरज को अध्ययन करने के लिए नासा ने एक रोबोटिक स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया था 2018 में, जिसका नाम था the Parker solar probe. I think ये बहुत सारे फैक्ट हैं जो सूर्य के बारे में आपको पता होने चाहिए। अगले जो फैक्ट हम जिसके बारे में जानने वाले हैं वो एक ग्रह है जिसका नाम है मर्क्यूरी। और मर्क्यूरी का चित्र आप देख पा रहे होंगे, सूर्य का सबसे नज़दीकी ग्रह है। इसके बारे में आपको क्या क्या पता होना चाहिए। तो मर्क्यूरी जो है वो बेसिकली इसके पास कोई भी अपना चांद नहीं है, ना ही इसकी कोई रिंग है, इसके ऊपर कोई रिंग नहीं बनी हुई। दूसरा, ये सूर्य का सबसे नज़दीकी और पूरे Solar system का सबसे छोटा ग्रह है। तीसरी जो इम्पोर्टेंट बात है वो है कि इसका जो एक दिन है, अपना एक रोटेशन ये 176 डे में पूरा करता है और एक साल इसका मात्र 88 दिन में पूरा हो जाता है, जो पूरे के पूरे Solar system में सबसे छोटा रेवोल्यूशन पीरियड है, सबसे छोटा परिक्रमण काल है। बेसिकली एक शब्द है, शब्द का नाम है टेम्परेचर डाइअर्नल। टेम्परेचर डायर्नल का मतलब होता है तापांतर। तापांतर का मतलब हाईएस्ट टेम्परेचर और लोवेस्ट टेम्परेचर के बीच का डिफरेंस जो होता है उसको कहते हैं तापांतर। बेसिकली जो जब इसके अंदर रात होती है तो ग्रह रात की तरफ ठंडा होता है, तो जब इसमें रात होती है तो इसका temperature minus one seventy three degree तक चला जाता है, और जब इसमें दिन होता है तो इसका तापमान चार सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है, ऑब्वियसली क्योंकि सूर्य के बहुत नज़दीक है। तो इसका जो तापांतर है ना, और सभी ग्रह जैसे पृथ्वी है तो पृथ्वी का हाईएस्ट टेम्परेचर मतलब 57.7 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्डेड है, मतलब जो एक डेथ वैली नाम की जगह है वहाँ पर। और पृथ्वी का माइनस में टेम्परेचर है माइनस एटी एट, तो कुल बनेगा लगभग एक सौ चालीस पचास डिग्री के आसपास। ये पृथ्वी का तापांतर है। और अगर इसकी बात करें तो आप देख पा रहे होगे कि 600 डिग्री के आसपास इसका तापांतर पड़ रहा है। इसके अध्ययन करने के लिए तीन मेन मिशन भेजे गए। पहला जो मिशन भेजा गया वो है मैरिनर टेन। एक मिशन भेजा गया था उसका नाम था मैसेंजर। और हाल ही में एक मिशन भेजा यूरोपियन यूनियन और जापान नाम के देश ने, जिसका नाम है बेपी कोलंबो। तो मर्क्यूरी के बारे में आपको ये बातें पता होनी चाहिए। अगला हमारा जो ग्रह है, ग्रह का नाम है venus. venus का मतलब शुक्र। तो venus के बारे में आपको क्या क्या फैक्ट्स पता होने चाहिए ये देखते हैं। सबसे पहली बात, venus के पास भी कोई चांद नहीं है। तो अपने पूरे Solar system में दो ऐसे प्लेनेट हैं जिसके पास अपना कोई चांद नहीं है, और साथ में ये भी जो प्लेनेट है इसका कोई रिंग नहीं है। दूसरी बात, बेसिकली क्या है, ये जो है ये बिल्कुल पृथ्वी के आकार जितने आकार का ग्रह माना जाता है। पृथ्वी का जो डायमीटर है वो बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर के आसपास है और इसका जो डायमीटर है वो बारह हज़ार एक सौ चार किलोमीटर है। तो ये पृथ्वी के बिल्कुल मतलब साइज़ का है, इसीलिए इसको पृथ्वी की बहन ग्रह सिस्टर प्लेनेट कहा जाता है। और ये पृथ्वी से मात्र चार करोड़ किलोमीटर की दूरी पर है। ये सूर्य से ग्यारह करोड़ किलोमीटर की दूरी पर, पृथ्वी सूर्य से पंद्रह करोड़ किलोमीटर की दूरी पर है। तो ये पृथ्वी का सबसे नज़दीकी ग्रह है। ये जब हम कई बार मॉर्निंग में उठते हैं तो मॉर्निंग में ये सूर्य से पहले दिखाई देता है और कई बार इवनिंग में सूर्य छिपने के बाद दिखाई देता है। तो इसीलिए इसे सांझ और भोर का तारा मतलब मॉर्निंग इवनिंग स्टार कहा जाता है। भोर मतलब मॉर्निंग और सांझ मतलब इवनिंग। अगली जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए वो है इसका जो तापमान है ना वो चार सौ बहत्तर डिग्री तक चला जाता है। चार सौ बहत्तर डिग्री तापमान इसका हो जाता है। हमने जैसे देखा था जो मर्क्यूरी का देखा था वो चार सौ सत्ताईस डिग्री देखा था। पूरे के पूरे Solar system में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर जो है वो venus नाम के ग्रह का है, शुक्र का है। अब बात यह भी है कि इतना टेम्परेचर क्यों है, क्योंकि सबसे नज़दीक तो मर्क्यूरी, उसके बावजूद उसका चार सौ सत्ताईस डिग्री है। तो बेसिकली क्या है, इसका जो एटमॉस्फेयर है उसके अंदर 96% सी ओ टू है। हमारी जो पृथ्वी है उसके अंदर सी ओ टू की मात्रा फिलहाल जो है वो जीरो पॉइंट जीरो चार प्रतिशत के आसपास है। तब हमारी पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग और पता नहीं क्या क्या समस्याएं क्रिएट हो गई हैं। venus नाम का जो ग्रह है उस पर 96% सी ओ टू, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा हॉटनेस होगी। ये जो है वो हमारे पूरे Solar system का सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह है। गर्म का हमने इसका टेम्परेचर भी देख लिया है। जो जितने भी ग्रह हैं वे मतलब रोटेट करते हैं एंटी क्लॉकवाइज, लेकिन venus रोटेट करता है क्लॉकवाइज। तो इसमें जो मतलब सुबह है वो पूर्व की तरफ नहीं बल्कि पश्चिम की तरफ होती है। venus के अध्ययन करने के लिए बहुत सारे मतलब सैटेलाइट भेजे गए, जैसे एक वेनेरा वन है, अमेरिका ने एक भेजा था venus एक्सप्रेस के नाम से, और मेरिनर वन, मेरिनर टू, ये दो भेजे थे अमेरिका ने। मेरिनर वन लॉस्ट हो गया था, वेनेरा वन भी लॉस्ट हो गया था, मेरिनर टू ने भेजे थे मतलब हमारे को कुछ संदेश। साथ ही में सोवियत यूनियन ने वेनेरा थ्री भेजा था, जो पहला मैन मेड क्राफ्ट था जो venus पर लैंड हुआ था 1966 में। और venus एक्सप्रेस भेजा था यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने 2015 में। ये सब Facts आपको venus के बारे में पता होने चाहिए। अगला हमारा जो ग्रह है वो है अपना खुद का ग्रह जिसका नाम है पृथ्वी, अर्थ। तो पृथ्वी के बारे में हमें क्या क्या Facts पता होने चाहिए। देखो बेसिकली क्या है, पूरी की पूरी geography में हम बहुत सारी बातें पृथ्वी के बारे में जानने वाले हैं, लेकिन उनमें से कुछ बातें और समझ लेते हैं साथ में, ताकि वे जो एग्ज़ाम में इम्पोर्टेंट है और कुछ बातें पहले से ही पता चल जाएं। तो क्या है, जैसे पृथ्वी का सबसे पहली बात है कि पृथ्वी जो है वो सूर्य से तीसरे नंबर का ग्रह है। और ये जितने भी टेरेस्ट्रियल प्लेनेट हमने देखे थे, चार थे, उनमें से सबसे बड़ा टेरेस्ट्रियल प्लेनेट है। वैसे आकार में ये पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है।
और दूसरी जो बात है वो ये है कि हमारा जो पृथ्वी है वो एकमात्र ऐसा ग्रह है पूरे Solar system में जिसका नाम किसी यूनानी देवता या किसी रोमन देवता के नाम पे नहीं रखा गया है। बाकी सभी का जो नाम है, मतलब सात ग्रह का जो नाम है वो बेसिकली किसी देवता या देवी के नाम पे रखा गया है। अब लगभग साढ़े चार अरब साल पहले पृथ्वी का जन्म हुआ था और एक मात्र ऐसा ग्रह है जिसको, जिसके ऊपर मतलब जीवन संभव है। ये इसका एकमात्र सैटेलाइट है मून, और इसको नीला ग्रह कहा जाता है। साथ ही ये जितना भी Solar system में ग्रह है आठ, उनमें सबसे ज़्यादा डेंसिटी जो है वो पृथ्वी की पाई जाती है। लगभग एवरेज डेंसिटी 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर का क्यूब है। और अगली जो चीज़ है, जो सूर्य से इसका डिस्टेंस है वो आपको पता ही होगा, लगभग चौदह करोड़ छियानवे लाख किलोमीटर है, जिसको एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है। इसका जो डायमीटर है, इक्वेटोरियल डायमीटर है, तो वो है बारह हज़ार सात सौ छप्पन। जैसे ये पृथ्वी है तो इसका जो इक्वेटर है ऐसे इक्वेटर है, इसका जो डायमीटर है वो बारह हज़ार सात सौ छप्पन है और जो पोलर डायमीटर है वो है बारह हज़ार सात सौ चौदह ऐसे। तो बेसिकली कई बार क्वेश्चन आता है, ये बताओ कि पृथ्वी के पोलर डायमीटर और इक्वेटोरियल डायमीटर में कितना डिफरेंस है, तो लगभग बयालीस किलोमीटर का डिफरेंस है। सब बहुत फेमस क्वेश्चन है, स्टार लगा के याद रख लेना। जो पृथ्वी है वो हैबिटेबल जोन में पड़ती है, जिसको गोल्डीलॉक्स जोन भी कहा जाता है। देखो क्या है, जितने भी हमारे ग्रह हैं, जैसे ये एक तारा है, सूर्य है, कुछ बातें समझ लेते हैं। सूर्य क्या है, जैसे मान लो सूर्य की जो भी गर्मी जा रही है आठों के आठों ग्रह तक पहुंच रही है, लेकिन उनमें से कुछ ग्रह ऐसे हैं, जैसे स्टार्टिंग के दो ग्रह हैं, यहाँ पे इसकी गर्मी बहुत ही ज़्यादा है। ये जो दो एरिया है यहाँ तक इसकी गर्मी कुछ ज़्यादा ही है, इतनी गर्मी में जीवन वैसे भी संभव नहीं है। और इसके बाद का जो एरिया है, लगभग इस एरिया के बाद इतनी कम गर्मी पहुँचती है कि वहाँ पर ठंड इतनी है कि वहाँ पर वैसे जीवन संभव नहीं है। तो बेसिकली क्या होता है कि किसी तारे के जो गर्मी है वो ना तो ज़्यादा हो ना कम हो, एक ऐसी गर्मी हो जहाँ पर जीवन संभव हो, उस एरिया को कहते हैं गोल्डीलॉक्स जोन। तो जो गोल्डीलॉक्स जोन है बेसिकली वो पड़ता है ऐसा एरिया जहाँ पर एक उपयुक्त गर्मी पहुँचती हो। पृथ्वी जो वो बेसिकली गोल्डीलॉक्स जोन में पड़ती है। ऐसी जगह जहाँ पर जीवन संभव उसको हैबिटेबल जोन भी कहा जाता है, पर लगभग मंगल ग्रह भी उसके अंदर ही आता है। इसीलिए हम मंगल ग्रह पर जीवन संभव तलाश रहे हैं। साथ में उसके ऊपर टेरा फार्मिंग करेंगे, मतलब उसको रहने लायक ग्रह बनाया जाएगा। जो पृथ्वी की जो शेप है वो जियोइड शेप है, इस पर इकहत्तर प्रतिशत पानी है, उनतीस प्रतिशत पर ज़मीन है, साथ में मतलब बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स, पृथ्वी जो है वो अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपसे पूछ ले जाते हैं। वो सब चीज़ें हम और जब पूरा डिटेल में पढ़ेंगे तो और चीज़ों को भी कवर करेंगे। अगला जो हमारा ग्रह है, ग्रह का नाम है mars, मंगल ग्रह। और mars को लाल ग्रह, रेड प्लेनेट भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी जो मतलब मिट्टी है वो काफ़ी ज़्यादा उसके अंदर आयरन के तत्व पाए जाते हैं। पृथ्वी से डायमीटर में लगभग आधा ग्रह है, छः हज़ार सात सौ उनासी मतलब किलोमीटर का इसका डायमीटर है। इसके दो उपग्रह हैं, एक का नाम है फोबोस और एक का नाम है डिमोस। फोबोस बड़ा है, डिमोस जो है वो पूरे सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। जो सूर्य से इसकी दूरी है वो लगभग 22 करोड़ किलोमीटर के आसपास है। साथ ही इसकी जो एक साल है वो छह सौ सतासी दिन का एक साल होता है, मतलब हमारा लगभग दो साल, इसका लगभग एक साल, इस टाइप का आइडिया आपको लग जाएगा। इसका सबसे न्यूनतम तापमान माइनस सतासी डिग्री से और सबसे अधिकतम तापमान माइनस पाँच डिग्री, तो आप देख पा रहे हो कि इतना ज़्यादा मतलब हमेशा लगभग माइनस फाइव डिग्री से नीचे ही टेम्परेचर रहता है। तो क्योंकि एटमॉस्फेयर कम है इस वजह से भी ऐसा हो सकता है, और दूसरा इससे सूर्य की दूरी मतलब थोड़ी सी डिस्टेंस पे दोनों, इसीलिए भी गर्मी कम पहुंच पा रही है। जो पूरा Solar system है उसका सबसे बड़ा पर्वत यहाँ पर पाया जाता है और मतलब सबसे बड़ा वोल्केनो पाया जाता है जिसका नाम है ओलंपस मॉन्स। जो ओलंपस मॉन्स है ये लगभग 600 किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है और ये लगभग 27 किलोमीटर ऊंचा है। हमारी जो माउंट एवरेस्ट है उससे लगभग तीन गुना ऊंचा है ओलंपस मॉन्स। जो मंगल ग्रह है इसके ऊपर सोलर पूरे Solar system में सबसे ज़्यादा डस्ट स्टॉर्म आते हैं। बहुत बात पूछा जा सकता है कि बताओ कि डस्ट स्टॉर्म सबसे ज़्यादा किस मतलब ग्रह पर आते हैं। और हमने समझा था कि इसको रहने लायक बनाएंगे तो इसको टेरा फार्मिंग करेंगे। इसके ऊपर हमने बहुत सारे मिशन किए हैं, तो कुछ देख लेते हैं इंपॉर्टेंट। तो पहला जो मिशन जैसे मतलब इसके ऊपर ट्राई किए थे उसमें से एक मिशन इसके ऊपर उतारा गया था mars टू। भारत ने एक जो मिशन किया था mars ऑर्बिटल मिशन मोम, ऐसे अमेरिका ने मिशन किया था मैवन, ऐसे ही ExoMars, Mariner four, InSight robotic lander mission, ये हाल ही में किया है इनसाइट, इनसाइट रोबोटिक लैंडर। इसके अंदर जो भूकंप वगैरह देखेंगे भाई, इसके जो इंटरनल स्ट्रक्चर को देखने के लिए इनसाइट मतलब अंदर की तरफ देखना है, ऐसे आपको शब्द में भी याद रह जाएगा और वैसे भी इसका मतलब इसी चीज़ से रिलेटेड है। करंटली दो मेन मतलब जो इसके लिए मिशन लॉन्च किए गए हैं, पहला एक मिशन है जो नासा ने एटलस नाम का एक रॉकेट था उसको केप कैनावेरल नाम की जगह है फ्लोरिडा में, वहाँ से परसेवेरेंस नाम का एक mars रोवर को लॉन्च किया, जिसके साथ इंजेन्युइटी नाम का एक हेलीकॉप्टर भेजा है। ये खास बात है, वहाँ पे हेलीकॉप्टर को उड़ा के देखेंगे, ये देखेंगे कि भाई मतलब वहाँ का जो एरिया है वो मतलब फ्लाइट वगैरह या फिर मतलब उड्डयन के लिए कैसा है, मतलब वहाँ पे जहाज़ वगैरह या हेलीकॉप्टर वगैरह उड़ाए जा सकते हैं या नहीं। ठीक है, ये अठारह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को जेजेरो नाम के क्रैटर के आधार पर उतारा जाएगा।
और 23 जुलाई को चाइना ने एक वेनचांग नाम के अंतरिक्ष यान स्थल से अपना पहला सफल Mars probe Tianwen one launch किया था। ये दो करंट के क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो mars काफ़ी इंपॉर्टेंट है अपने आप में और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अगला ग्रह है jupiter. जो बृहस्पति ग्रह है वो सबसे बड़ा ग्रह आपको पता ही होगा। इस, इसके ऊपर लाल धब्बे हैं, तो लाल ग्रह तो है मंगल और लाल धब्बों वाला ग्रह है jupiter. जो मास्टर ऑफ गॉड्स कहते हैं, क्या है बेसिकली, जो हमारे जो पौराणिक कथाएं हैं उनमें माना जाता है कि जो जितने भी देवता थे उनके गुरु थे बृहस्पति, और राक्षस होते थे उनके गुरु होते थे शुक्राचार्य। तो इसीलिए बृहस्पति को मास्टर ऑफ गॉड्स कहा जाता है। साथ ही जैसे आपने थर्सडे दिन होता है तो उसको गुरुवार भी कहा जाता है, मतलब वीरवार, बृहस्पतिवार। तो गुरुवार शब्द जो आप शब्द लिया जाता है वो गुरु का मतलब देवताओं के गुरु के लिए ही जाना जाता है। हालांकि अब तो इसके जो चांद है वो कम रह गए हैं, लेकिन पहले इसके जो चांद थे इतने ज़्यादा थे कि इसको मिनी solar system कहा जाता था। इसका जो एवरेज लोअर लोएस्ट टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा है, 108 डिग्री माइनस में टेम्परेचर लगभग एवरेजली बना रहता है, इसीलिए इसको विंटर प्लेनेट भी कहा जाता है। और ये गैस जियांट है, दो गैस जियांट आपको पता है, बृहस्पति और शनि saturn. ये Solar system का सबसे बड़ा ग्रह है और इसका जो दिन है वो सबसे छोटा दिन है, मात्र 9 घंटे 50 मिनट के आसपास इसका दिन रात पूरे हो जाते हैं। इसका जो रिंग सिस्टम है इसके पास लेकिन बहुत छोटा है। जो चारों पिछले ग्रह हैं, आउटर प्लेनेट है, चारों के पास रिंग सिस्टम है, बट जो शनि है उसके पास विजिबल अच्छा है, बाकी और सब में थोड़ा कम दिखाई देता है। इसके 79 मून है, जिसमें सबसे बड़ा जो मून है उसका नाम है गैनीमीड, और ये पूरे सौरमंडल का सबसे बड़ा मून है। है इसके ऊपर लगभग 8 स्पेसक्राफ्ट पहुंचे हैं जो मतलब इसको देखा उन्होंने। अगला जो हमारा ग्रह है, ग्रह का नाम है शनि, saturn, छल्लों वाला ग्रह कह सकते हैं। जो शनि है ये सेकंड लार्जेस्ट प्लेनेट है। इसके 82, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया है कि किस ग्रह के 82 चंद्रमा है, तो उसका नाम है शनि, और इसका सबसे बड़ा चंद्रमा है, चंद्रमा का नाम है टाइटन। तो जो टाइटन नाम का जो चंद्रमा है, बेसिकली टाइटन और गैनीमीड ये मतलब हमारा बुध नाम का ग्रह उससे ही बड़े हैं। तो टाइटन नाम के ग्रह पर, मतलब टाइटन नाम के उपग्रह पर नासा नाम के जो संस्था है वो ड्रैगन फ्लाई नाम का मिशन करेगी, 2026 में लॉन्च करेगी और 2034 में वहाँ उतरने की संभावना है। ये एकमात्र पूरा सौरमंडल का एकमात्र सैटेलाइट है जिसके पास अपना एटमॉस्फेयर है। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एकमात्र सैटेलाइट पृथ्वी के बाद जिसके पास अपना एक अच्छा एटमॉस्फेयर है उसका नाम है टाइटन। जो शनि है वो सबसे दूर वाला ग्रह है जिसको मतलब खुली आंखों से देखा जा सकता है। बेसिकली क्या है, पहले जो ये छह ग्रह हैं, इनको, इनके बारे में लगभग आदमियों ने बता दिया था क्योंकि ये आंखों से देखे जा सकते थे। तो अगर आपसे क्वेश्चन आ जाए कि ये बताओ कि आप कितने ग्रहों को मतलब आप अपनी आंखों से देख सकते हैं बिना टेलीस्कोप की मदद के, तो आंसर आएगा पाँच। कारण क्या है? क्योंकि वैसे तो ग्रह मर्क्यूरी एक, venus दो, अर्थ तीन, mars चार, jupiter पाँच और शनि छः, लेकिन पृथ्वी को हम मतलब ग्रह की तरह नहीं देख सकते क्योंकि उसको देखने के लिए हमें स्पेस में जाना पड़ेगा। तो हम पृथ्वी पर खड़े होकर केवल पांच ग्रह को देख सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि खुली आंखों से कितने ग्रहों को देखा जा सकता है। इसके बाद जो पूरे Solar system में सबसे ज़बरदस्त जो रिंग सिस्टम है वो शनि का है। इसको आज तक चार सैटेलाइट ने विजिट किया है, पाइनर इलेवन, वोयेजर वन टू और कैसिनी ह्यूजेंस मिशन। ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है शनि के बारे में। अगला जो हमारा प्लेनेट है उसका नाम है यूरेनस अरुण। अरुण नाम का जो ग्रह है इसका सबसे न्यूनतम तापमान इसका चला जाता है माइनस दो सौ चौबीस डिग्री। जो विंटर प्लेनेट कहते हैं बृहस्पति को, उसका एवरेज बना रहता है इतना, इसका बढ़ता है, लेकिन लोएस्ट जो चला जाता है वो माइनस दो सौ चौबीस डिग्री तक चला जाता है, जो सबसे कम है। आज तक इसको केवल एक ही स्पेसक्राफ्ट ने देखा है जिसका नाम था वोयेजर टू, जो इसके पास से गुजरा था नाइनटीन एटी सिक्स में, और इसका एक फ़ोटो दिया था इसके रिंग सिस्टम वगैरह का। इसका भी एक हल्का रिंग सिस्टम है। इसको आइस जियांट कहा जाता है। इसके सत्ताईस चंद्रमा है, जिसमें सबसे बड़ा चंद्रमा है जिसका नाम है टिटेनिया। ये अपने एक्सिस पर लगभग छियानवे डिग्री झुका हुआ है, जिसकी वजह से इसे लेटा हुआ ग्रह कहते हैं। आप देखेंगे तो ये, ये रिंग सिस्टम ऐसा दिख रहा है साथ में, तो ये लेटा हुआ दिखाई दे रहा है। अगला जो ग्रह, ग्रह का नाम है नेपच्यून वरुण। वरुण नाम के ग्रह के चौदह मतलब सैटेलाइट हैं, जिसका सबसे बड़ा सैटेलाइट है ट्रिटोन। इसका न्यूनतम तापमान माइनस दो सौ एक डिग्री तक चला जाता है। इसका जो ऑर्बिट पीरियड वो सबसे ज़्यादा है, क्योंकि सबसे लंबा रेवोल्यूशन टाइम है एक सौ चौंसठ साल, लगभग एक सौ पैंसठ साल के आसपास ये सूर्य का एक चक्कर लगाने में ले लेता है। ये सूर्य से सबसे दूर ग्रह है और सभी के सभी जो जियांट है, गैस जियांट क्या देते हैं चार ग्रह को, उनमें सबसे छोटा मतलब ग्रह है, आइस जियांट के नाम से भी जाना जाता है। आज तक एक सैटेलाइट है जो इसके पास से गुजरा, जिसने इसका फोटो खींचा नाइनटीन एटी नाइन, तीन साल बाद नाइनटीन एटी सिक्स में उसने खींचा था मतलब यूरेनस का, और नाइनटीन एटी नाइन में खींचा था नेपच्यून का वोयेजर टू, जो इसके पास से पहली बार इसका क्लोजअप इमेज और नेपच्यून सिस्टम का क्लोजअप इमेज दिया गया था। एक दो इम्पोर्टेंट और क्वेश्चन है जैसे जो Solar system में पूछ ले जा सकते हैं। जो एस्टेरॉयड है, एस्टेरॉयड की बेल्ट हमने देखी थी। इस asteroid belt में सबसे बड़ा जो एस्टेरॉयड देखा था वो था सीरस, जिसको बोना ग्रह, ड्वार्फ प्लेनेट भी कह सकते हैं। ऐसे ही जापान नाम का जो देश है उसने पहली बार ऐसा किया है कि किसी मतलब एस्ट्रॉयड के ऊपर अपना कोई रोवर उतारा था, जिस मिशन था, मिशन का नाम था हायाबुसा टू, और र्युगु नाम का एक मतलब एस्ट्रॉयड है जिसके ऊपर ये उतारा गया था। जो सीरस है इसको हाल ही में जैसे महासागरीय दुनिया के नाम से पुकारा गया, और जो नासा है उसका एक मिशन था जिसका नाम था डॉन। उस डॉन मिशन ने इसका अध्ययन किया और ये बताया कि इसके सतह के नीचे काफ़ी नमकीन पानी है। ये बात आपको सीरस के बारे में पता होना चाहिए। अगर ये आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच जाए। Thank you.